So hello my dear students, my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज आज हम बात करने वाले हैं हमारा जो चैप्टर चल रहा है The Rattrap, उसके लास्ट लेक्चर के बारे में। चैप्टर का लास्ट लेक्चर है, क्वेश्चन आंसर उसके बाद स्टार्ट होंगे। तो गाइज आज हम देखने वाले हैं कि स्टोरी के एंड में आखिरकार होगा क्या, लेकिन उससे पहले एक बार देखते हैं अब तक क्या क्या हो चुका है, उसको फटाफट से क्विकली थोड़ा सा रिवाइंड कर लेते हैं। तो देखते हैं कि हम एक पेडलर को, और एक पेडलर जो है वो इधर उधर भटकता रहता है रेड ट्रैप्स बना करके, कभी कचरे से, कभी किसी से भीख मांग लेता है सामान, कभी कुछ कचरा उठा लेता है, उससे रेड ट्रैप बना करके चूहे दानियाँ बनाकर बेचने का काम करता है। और वो सोचने के एक ऐसे मार्ग में पड़ जाता है जहां वो इस पूरी दुनिया के बारे में भला बुरा सोचना शुरू कर देता है कि पूरी की पूरी दुनिया, इसमें जो भी चीज़ें हैं जो आराम देती हैं आपको, वो सारी चीज़ें एक तरह का बेट है, एक तरह का चारा है जो आपको इस दुनिया रूपी रेड ट्रैप में फंसाना चाहते हैं। उसके बाद में जब वह एक सड़क पर गुजर रहा होता है, वहाँ पर उसे एक झोंपड़ी दिखाई देती है जहाँ पर वो क्रॉफ्टर के साथ रुकता है, शाम के समय खाता है पीता है, मस्त आराम से एंजॉय करता है और अगले दिन आकर के उसी के तीस क्रोनर चुरा लेता है। और तीस क्रोनर चुरा करके वो जंगल की तरफ भाग जाता है, जंगल में फंस जाता है। उसे लगता है कि अब शायद मरना ही होगा और कोई रास्ता है नहीं। इतने में ही उसे लोहे को पीटने की आवाज़ आने लगती है और वो उस दिशा में जाना शुरू करता है और एक फॉर्ज यानी कि एक ढलाई खाने पर पहुंच जाता है। ढलाई खाना मतलब एक आयरन फैक्ट्री के पास में पहुंच जाता है। वहां जाकर के अपने आप को गर्म रखने का प्रयास करता है। वहां पर वो उस फैक्ट्री के मालिक से भी मिलता है जो गलती से इस पेडलर को अपने पुराने साथी के रूप में पहचानता है। वह उससे बहुत मिन्नतें करता है, घर चलो घर चलो घर चलो, लेकिन वह उसके साथ नहीं जाता। बाद में उसकी बेटी आती है, बेटी उसे परसुएट करती है, उसे राजी करती है कि प्लीज़ आप हमारे साथ घर चलिए, क्रिसमस की ईव हमारे साथ मनाइए, जैसे आप स्वतंत्र हमारे साथ चल रहे हैं वैसे ही स्वतंत्र हम आपको फिर से जाने देंगे, आपको कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और यहाँ से वह पेडलर मान जाता है और उसके साथ उसके घर चला जाता है। घर जाने के बाद भी एडला को थोड़ा सा शक होता है कि कोई भी मुझे ऐसा चिन्ह, कोई भी ऐसा निशान, कोई भी ऐसा व्यवहार दिखाई नहीं दिया जिससे मैं मान सकूं कि एक समय में ये कोई सम्मानित कैप्टन हुआ करते थे। तो उसके बाद अब क्या होता है, उसके पिता कैसे उसकी बेटी को समझाते हैं, तो मिस्टर मिलमेंसन जो है वो कैसे एडला विलमेंसन को कन्विंस करेंगे, उससे हम अपनी आगे की स्टोरी को देखने वाले हैं। तो चलिए गाइस देखते हैं अब आगे स्टोरी में क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ हमें दिखने वाला है। You must have patience my little girl, तुम्हें धैर्य रखना होगा, तुम्हें थोड़ा सा धीरज रखना होगा मेरी प्यारी बच्ची, मेरी छोटी बच्ची। सेड द फादर, पिता ने कहा। As soon as he gets clean and dressed up you will see something different. जैसे ही वो अपने आप को साफ सुथरा कर लेगा, या जैसे ही वो साफ हो जाएगा और जैसे ही वो सही या ढंग के कपड़े पहन लेगा, अपने रग्स यानी कि अपने फटे पुराने जो कपड़े हैं, फटे हाल कपड़े जो है उन्हें छोड़ करके, you will see something different, तो तुम्हें कुछ अलग सा दिखाई देगा।
और अलग सा दिखाई देता भी है, <laughs> लेकिन अब वो अलग सा क्या ये सोच रहे हैं विलमैनसम भाई साहब और क्या अलग सा दिखाई वास्तविकता में देगा, वो देखने लायक दृश्य है। Last night he was naturally embarrassed. पिछले रात्रि यानी कि जब हम उससे मिले पहली बार, तो निश्चित तौर पर स्वाभाविक से, स्वाभाविक तौर पर वह बहुत ज़्यादा एम्बेरेंस था। एम्बेरेंस का मतलब किसी स्थान पर असहज होना, और असहज का भाव भी कैसा, शर्मिंदा होते हुए, है ना, शर्मिंदगी की वजह से असहज होना एम्बेरसमेंट कहलाता है। तो वह थोड़ा सा एम्बेरस था। द ट्रैम्प मैनर्स यानी कि घुमक्कड़ वाले जो हाव भाव थे, विल फॉल अवे, वो एकदम से उससे दूर चले जाएंगे, उससे उसके कपड़ों के साथ ही गिर जाएंगे। फ्रॉम हिम, उससे अलग हो जाएंगे, विद द ट्रैम्प क्लोथ्स, उन फटे पुराने या फिर घुमक्कड़ तरह के जो कपड़े वो पहन रहा है उनके साथ ही। यानी कि जैसे ही वह नहा धो करके साफ सुथरा होगा, अच्छे क्लीन कपड़े पहनेगा, तो घुमक्कड़ वाला या एक वेगाबॉन्ड वाला जो नेचर तुम उसका देख रही थी, वो नेचर भी उन कपड़ों के साथ हट जाएगा, चला जाएगा। Just as he said this the door open, जैसे ही उसने ये बात कही तभी उसी समय दरवाजा खुला। एंड द स्ट्रेंजर एंटर, और उस अनजान अजनबी इंसान ने अंदर प्रवेश किया। Yes now he was truly clean and well dress, हाँ अब वो वास्तविकता में पूरी तरीके से स्वच्छ था और वेल ड्रेस था, अच्छे से उसने कपड़े पहने हुए थे। The valet had bathed him, यानी कि जो नौकर था घर का उसने उसे नहलाया था। कट हिज हेयर, उसके बाल काटे, एंड शेव्ड हिम, और उसकी दाढ़ी बनाई। मोर ओवर, उससे भी ज्यादा, he was dressed in a good looking suit of clothes, यानी कि उसने जो ड्रेस पहन रखी थी वो अच्छा दिखने वाला एक सूट था, इस तरह का होता है सूट, ठीक है, जो कि अच्छे कपड़े से बना हुआ था। Which belong to the iron master, जो उसी आयरन मास्टर का था, यानी कि जो इस फैक्ट्री का मालिक है, जो उसे अपना मित्र समझ के लाया, उसने अपने कपड़े दिए थे कि भाई मेरे साफ सुथरे कपड़े हैं, ये सूट है, बढ़िया से आराम से पहन के तैयार होके आ जाओ। He wore a white shirt, उसने सफेद रंग की शर्ट पहन रखी थी, and a starched collar. Starch का मतलब होता है जिस पर आप बोलते हैं ना कल्फ किया जाता है, यानी कि चीज़ों को या कपड़ों को थोड़ा सा सख्त बनाने के लिए उसके ऊपर कल्फ किया जाता है, एक लिक्विड में कुछ पाउडर मिला करके उसे डुबोया जाता है जिससे कपड़े थोड़े से सख्त हो जाते हैं ना। तो उससे उसकी जो कॉलर थी बिल्कुल सख्त हुई हुई थी, स्टिफ हुई हुई थी। एंड होल शूज, और उसने पहले तो कैसे फटे पुराने टूटे हुए फटे हुए कपड़े पहन रखे थे, फटे हुए जूते पहन रखे थे, अब उसने बिल्कुल साबुत और सही जूते भी पहने हुए थे। But although his guest was now so well groomed, और अब जबकि उसका गेस्ट जो है बहुत अच्छे से सजा संवरा हुआ उसके सामने खड़ा था, the iron master did not seem pleased. तो यहाँ पर आयरन मास्टर जो है वो प्रसन्न दिखाई नहीं दे रहा था। तो भैया आप उसे बुला करके लाए, आपने उसे नहलाया धुलाया, आपने कपड़े पहनाए, आप अपने दोस्त के लिए सब कुछ कर रहे हो, अब जब वो साफ सुथरा बिल्कुल सही होकर के आपके सामने खड़ा है, आप खुश क्यों नहीं हो?
क्या कारण है आप खुश नहीं हो? तो यहाँ पर आयरन मास्टर जो है बिल्कुल भी प्रसन्न दिखाई नहीं दे रहा था। He looked at him with puckered brow, यानी कि उसने उसकी तरफ झुर्रीदार जो है, ऐसे नहीं होता, यूं करके ध्यान से देखने का प्रयास किया, ब्रो अपनी ब्रो आईब्रोज को सिल्वर ट्रे डालता हुआ। And it was easy to understand, और ये समझना बहुत ही आसान था, that when he had seen the stranger fellow in the uncertain reflection from the furnace, कि जब उसने उस अनजान इंसान को देखा था जो बहुत ही अस्पष्ट स्थिति थी रिफ्लेक्शन की, और कैसे दिखाई दिया वो तो कहीं वहां लाइटें तो लगी भी नहीं थी, तो भट्टी में से जो आग जल रही थी उस आग का जो थोड़ा बहुत दिखाई दिया रिफ्लेक्शन में, यानी उस आग की रोशनी में थोड़ा बहुत जो दिखाई दिया था, उस तरीके से उसने उस व्यक्ति को पहचाना था। He might have made a mistake, उसने शायद एक गलती कर दी थी, और ये गलती हमें तो पहले से पता है क्योंकि हमें तो चैप्टर ने पहले ही स्टार्टिंग में बता दिया कि भाई क्या हुआ क्या नहीं हुआ, कैसे हुआ कैसे नहीं हुआ, तो उसने शायद कोई गलती कर दी थी। बट that now, लेकिन अब क्या भाई, चलो आपने किसी को अपना दोस्त समझा, दोस्त समझ के उसको राजी किया, वो नहीं आया, बेटी को भेजा, बेटी राजी करके लाई, नहला दिया, धुला दिया, सूट पहना दिया, कपड़े पहना दिया, मस्त टिंच होके भैया खड़े हैं आपके सामने, और आप खुश नहीं हो और आप बोल रहे हो अरे यार ये तो गड़बड़ हो गई बाबा, कांड हो गया, क्या हुआ, <laughs> दोस्त समझ के लाए थे तो दोस्त नहीं है, साफ सुथरा होके खड़ा है तो पता चल रहा है कि दोस्त नहीं है। When he stood there in broad daylight, दिन के उजले उजाले में या उजले समय में, जब दिन की साफ रोशनी में उसको देखा और सामने खड़ा था, it was impossible to mistake him for an old acquaintance, ये असंभव हो गया था कि अब कोई गलती हो सके उसे अपना पुराना परिचित समझने में। यानी कि कल रात को तो अंधेरे की वजह से गलती हो गई कि उसे अपना पुराना एक्वेंटेंस, अपना पुराना परिचित व्यक्ति समझ करके घर ले आए, दोस्त समझ के, आर्मी में काम करते थे, आर्मी का साथी समझ करके, कैप्टन वॉलस्टेहल समझ करके उसे घर ले आए आप। लेकिन दिन की रोशनी में जब आप देख रहे हो, अब आपसे कोई गलती नहीं हो सकती, आप स्पष्ट रूप से कह सकते हो कि हाँ ये मेरा दोस्त नहीं है, मैं गलती से किसी और व्यक्ति को अपने घर ले आया हूं। What does this mean? He thundered, उसने जोर से धमकाने वाले आवाज में बोला, इसका क्या मतलब है, ये क्या है, इस वे में कि भाई ये क्या है, ये तो मेरा दोस्त नहीं है। The stranger made no attempt to dissimulate. अब ये जो स्ट्रेंजर था, जो घुमक्कड़ था, जो हमारा पेडलर है, उसने कोई प्रयास नहीं किया, कोई कोशिश नहीं की अपने आप को छुपाने की कि भैया नहीं नहीं आप, मैं तो वही हूँ यार, तुम पहचान नहीं रहे मुझे, देखो मैं साफ सुथरा हो गया, अब पहचानो मुझे। तो उसने अपने आप को छुपाने की, कोई छप छल कपट करने की, कोई धोखा देने का कोई प्रयास उसने नहीं किया। He saw at once that the splendour had to Had come to an end. और अब वह पूरी तरीके से स्पष्ट रूप से देख पा रहा था कि एक ही झटके में उसकी जो भी शान और शौकत थी, वैभव था, जो भी उसके लाइफ में बढ़िया चल रहा था अभी तक, उस सब की समाप्ति हो गई है। वो सब एक अंत पर पहुंच चुका है। मतलब जितने मौज मारने थे वो कल रात को मार लिए। मस्त बढ़िया गद्देदार गद्दे में, सॉफ्ट गद्दे में मस्त कंबल रजाई ओढ़ करके सोए हैं। सुबह उठ गए, भेद खुल गया, अब हम दोस्त नहीं हैं, मैं कोई अनजान हूँ, ये किसी और को समझ के ले आया। तो उसने कोई कोशिश नहीं की, वो समझ गया कि हाँ भाई ठीक है, कल से अब तक जो हुआ सब अच्छा हुआ, अच्छा लगा, अब ये जो भी मैं एंजॉय कर रहा था ये सब समाप्त हो चुका है। What does this mean? He it is my it is not my fault sir, he said. वह कहता है ये मेरी गलती नहीं है श्रीमान, यानी कि पेडलर यहां पर साफ तौर पर कह देता है कि ये मेरी गलती नहीं है, मैं यहां पर हूं तो। I never pretend to be anything but a poor trader and I pleaded and begged to be allowed to stay in the forge. अब यहाँ पर बैगर अपनी बात को, यानी कि जो पेडलर है वो अपनी बात को स्पष्ट करते हुए कहता है मैंने कभी भी ये दिखावा नहीं किया, बहाना नहीं किया कि भाई मैं कोई और हूँ, बजाय इसके कि मैं बस एक गरीब व्यवसायी हूँ। मैंने कभी भी ये नहीं दिखाया कि भाई मैं तुम्हारा कोई दोस्त हूँ, मैं आर्मी में था, मैंने तो ऐसा कुछ भी नहीं किया, मैं कुछ भी नहीं हूँ और मैंने कोई भी दिखावा नहीं किया, मैं केवल और केवल एक गरीब व्यापारी हूँ। एंड आई प्लीडेड, और मैंने आपसे विनती भी की थी, मैंने आपसे निवेदन किया था, याचना की थी, बेग्ड, आपसे प्रार्थना की थी, भीख मांगी थी, to allow to stay in the forge, कि मुझे वहां जो आपकी आयरन फैक्ट्री है उसी में रहने दीजिए। But no harm has been done, लेकिन अभी तक कोई नुकसान नहीं हुआ है, मैंने आपका कोई नुकसान नहीं पहुंचाया है। एट वर्स, बुरे से बुरा क्या हो सकता है, I can put on my rugs, यानी कि मैं अपने फटे पुराने जो चिथड़े वाले कपड़े हैं वो फिर से पहन लूंगा। पुट ऑन का मतलब होता है धारण करना या पहनना, तो मैं फिर से पुट ऑन कर लूंगा, फिर से पहन लूंगा उन फुटे फटे पुराने मेरे कपड़ों को अगेन फिर से, एंड गो अवे, और यहाँ से चला जाऊंगा। ठीक है, तो अभी तक कोई दिक्कत नहीं हुई भैया, कोई बात नहीं, मैं आ गया, मैं रह गया, मैं सो गया, मैं उठ गया, आपको पता चल गया मैं वो नहीं हूँ, आपको अपनी गलती का एहसास हो गया, अभी तक कोई बुराई नहीं हुई, अब बस ठीक है, मैं अपने फटे पुराने कपड़े वापस पहन लूंगा, चला जाऊंगा, इससे बुरा क्या होगा, बुरे से बुरा यही हो सकता है। Well said the iron master, खैर आयरन मास्टर ने कहा हेजिटेटिंग, हिचकिचाते हुए, अ लिटिल, थोड़ा सा, it was not quite honest either, हालांकि तुम जो बात कह रहे हो वो भी पूरी तरीके से ईमानदारी वाली बात नहीं है, क्योंकि अगर मैं तुम्हें गलत समझ रहा था तुम स्पष्टतः बोल सकते थे कि भैया तुम मुझे जो समझ रहे हो मैं वो नहीं हूं, और तुम गलत समझ रहे हो, मैं कोई और हूं। You must admit that, तुम्हें ये बात स्वीकार करनी चाहिए थी। And I should not be surprise if the sheriff would like to have something to say in the matter, और मुझे थोड़ा सा भी आश्चर्य नहीं होगा अगर हमारे यहाँ पे जो शेरिफ, शेरिफ कौन होता है, अमेरिका, स्वीडन आदि देशों में इसका अर्थ होता है एक अधिकारी। अधिकारी किस तरीके का? ये पुलिस अधिकारी होता है, ठीक है। तो कोई पुलिस अधिकारी आकर के अगर तुमसे बात करे और वो इस मुद्दे पे कुछ कहना चाहे तो मुझे बुरा नहीं लगेगा या मुझे आश्चर्य नहीं होगा। कुल मिलाकर वो इसे इनडायरेक्टली धमकी दे रहा है कि भाई तुम रुको, अब अब मैं शेरिफ को बुलाता हूं, वो तुमसे बात करेगा इस बारे में। The tramp took a step forward and struck the table with his fist. और ये जो ट्रैम्प था, ये जो घुमक्कड़ व्यक्ति था, एक कदम आगे बढ़ा और जोर से सामने टेबल पड़ी थी, धड़ाम करके उस पर घूसा मारा। ऐसे नहीं, ऐसे, <laughs> ठीक है। तो इस तरीके से धड़ाम करके वो घूसा मारते हुए अपनी बात कहता है और बड़ी मजेदार बात कहता है। Now I am going to tell you mister iron master, अब मैं तुम्हें बताता हूं मिस्टर आयरन मास्टर, मेरी बात को ध्यान से सुनो। हाउ थिंग्स आर, चीजें कैसे है, ये दुनिया कैसी है, मैं तुम्हें बताता हूं। He said, वह कहता है, this whole world is nothing but a big rat trap. ये पूरी की पूरी दुनिया और कुछ भी नहीं है, बस एक बड़ी सी चूहेदानी है, रेड ट्रैप है। All the good things that are offered to you are nothing but cheese, rings and bits of pork. ये सारी चीजें जो ये दुनिया, ये सारी अच्छी चीजें जो दुनिया तुम्हें ऑफर करती है, तुम्हारे सामने रखती है, यू आर नथिंग, तुम कुछ भी नहीं हो उसके लिए। बस वो सारी चीजें तुम्हारे लिए क्या है, चीज है, पनीर है, रिंग्स है, ऊपरी परत, बिट्स यानी कि टुकड़े हैं सुअर के मांस के, इसको पोर्क कहा जाता है। Set out to drag a poor fellow into trouble, जिसे व्यवस्थित किया गया है, ये एक ट्रैप है जिसे बनाया गया है ताकि गरीब लोगों को इसमें फंसाया जा सके, परेशानी में डाला जा सके। तो मेरे साथ भी यही हुआ है कि तुमने मुझे कहा मेरे साथ चलो, मेरे घर चलो, सब ठीक हो जाएगा, खाएंगे पिएंगे, बढ़िया क्रिसमस का फूड जल्दी खत्म करेंगे, मैंने मना किया। तुम्हारी बेटी आई, उसने भी मुझे कहा कि चलो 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 चलो, तब मैं आया। और ये सारी की सारी चीज़ें, अच्छा खाना, अच्छा रहना, अच्छा पहनना, अच्छा सोना, ये सारी की सारी अच्छी चीज़ें जो हैं, गुड थिंग्स जो हैं, ये क्या हैं, ये सारी की सारी चीज़ और पोर्क हैं जो तुमने सेट किया मुझे मुसीबत में डालने के लिए, मेरे जैसे एक गरीब आदमी को मुसीबत में डालने के लिए। And if the sheriff comes now and locks me up for this, then you, Mr. Iron Master, must remember that a day may come when you yourself may want to get a big piece of pork and then you will be get caught in the trap. और अगर शेरिफ आता है, अगर पुलिस आती है अभी और मुझे जाकर के जेल में बंद कर देती है इस काम के लिए, देन यू, तो बेटा तू आयरन मास्टर, तू याद रखना, मस्ट रिमेंबर, ये बात याद रखना, एक दिन ऐसा आएगा जब तू खुद भी चाहेगा कि तुझे एक बड़ा सा टुकड़ा पोर्क का मिले और उसके बाद में तू भी इसी तरह के ट्रैप में, जाल में फंस जाएगा।
भाई को गुस्सा आ गया, <laughs> सब परेशान कर रहे हो, हैं? वो तीस क्रोनर दिखा के उसने फंसा दिया, अच्छा खाने का नाम लेके, अच्छा सोने पहनने का नाम लेके तूने फंसा दिया, साले सारे के सारे मिलकर के मुझे ही फंसाने में क्यों लगे हुए हो। एक दिन तेरा भी आएगा कि तू अपने जीवन में कुछ प्राप्त करने की कोशिश करेगा और तू भी जाकर के वहां पे फंस जाएगा। The iron master began to laugh, और आयरन मास्टर है जोर जोर से हंसने लगा उसकी ये बात सुन करके, क्योंकि बड़ा विचित्र विचारधारा है, बड़ी अलग सी है, अजीब सी है। हर कोई व्यक्ति उसे इतना सीरियसली नहीं लेगा इस विचारधारा को, लेकिन क्योंकि यहाँ पर हमारा पेडलर लंबे समय तक इस चीज़ के बारे में सोचे चले आ रहा है, वो कन्विंस हो चुका है, वो अपने आप को मना चुका है कि भैया यही दुनिया की सच्चाई है, यही इस दुनिया का जगत का सच है। That was not so badly said, खैर जो तुमने कहा वो बहुत गलत तरीके से या बुरे तरीके से नहीं कहा, मतलब तुमने अच्छी बात बोली। माय गुड फेलो, मेरे अच्छे दोस्त, perhaps we should let the sheriff alone, शायद हमें शेरिफ यानी पुलिस वाले को अकेला छोड़ देना चाहिए आज क्रिसमस की ईव पर। But now get out of here as fast as you can, तो अब यहां से तुरंत बाहर निकल जाओ, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी, मतलब फटाफट तुरंत प्रभाव से निकलो यहां से। But just as the man was opening the door, लेकिन जैसे ही वह आदमी दरवाजा खोल रहा था, द डॉटर सेड, तो बेटी जो है एडला विलमेंसन, उसने कहा, I think you ought to stay with us today, मुझे लगता है या मैं ऐसा सोचती हूँ कि इसे आज हमारे साथ यहाँ रुकना चाहिए। I don't want him to go, मैं नहीं चाहती कि ये यहाँ से जाए। And with that she went and close the door, और ये कहते हुए वह खड़ी हुई और जाकर के उसने जो दरवाजा पेडलर ने खोला था जाने के लिए उसे वापस बंद कर दिया। पेडलर ने दरवाजा खोला, एडला जो है वहां बैठी हुई थी, उसने कहा क्या मुझे नहीं लगता कि इसे आज जाना चाहिए, मुझे लगता है इसको हमारे साथ ही रहना चाहिए। कहते हुए उठ करके जाती है और दरवाजा वापस बंद कर देती है। व्हाट इन द वर्ल्ड, अब इस फ्रेज का अर्थ यह है कि क्या कर रही है तू, ऐसा क्यों कर रही है, ठीक है। इस फ्रेज का अर्थ है व्हाट आर यू डूइंग, यानी कि तुम क्या कर रही हो। सेड द फादर, पिता ने कहा। The daughter stood there quite embarrassed, और जो बेटी है वहीं पर खड़ी रह गई बहुत असहज और शर्मिंदगी की अवस्था में, बहुत असहज अवस्था में थी और बहुत ही शर्मिंदगी महसूस करते हुए वहीं रुक गई। And hardly knew what to answer, और मुश्किल से ना के बराबर ही उसे पता था कि अब इस बात का वो क्या जवाब दे। That morning she had felt so happy, क्योंकि उस दिन सुबह वो बहुत खुश महसूस कर रही थी। When she thought how home like and Christmassy she was going to make things for the poor hungry rich, यानी कि वह ये सोच सोच के बहुत ज़्यादा खुश थी कि कितना घर जैसा महसूस कराएगी वो उसे और क्रिसमस के त्यौहार जैसा महसूस कराएगी वो उसे, और कैसे वो उसके लिए सारी वस्तुओं का निर्माण करेगी उस गरीब भूखे बेचारे अभागे आदमी के लिए। यानी कि वो बहुत ही खुश थी सुबह से कि एक दुख में पड़ा हुआ है, एक कहते हैं ना पतित इंसान जो बिल्कुल ही अपने जीवन के ऐसे चरण में या ऐसे दौर में चल रहा है जहां बहुत ही दुख, दर्द और अभाग्य का सामना उसे करना पड़ रहा है, ऐसे एक इंसान के लिए मैं बहुत अच्छा क्रिसमस मनाऊंगी, उसके लिए सारी चीज़ें बहुत अच्छे से करूंगी ताकि वो बहुत खुश हो और वह एक दिन सुकून से अच्छे से रह सके अपने जीवन में। तो उसके लिए वो बहुत खुश थी, लेकिन जैसे उसके पिता ने जाने के लिए कहा तो उसके मन में इस बात की टीस लगी, इस बात की पीड़ा पहुंची कि कैसे मेरे पिता इसको जाने के लिए कह रहे हैं, और वो यहाँ पर चाहती है कि वह पेडलर जो है वहीं रुक जाए, नहीं जाए। She could not get away from the idea all at once. और ये जो विचार सुबह से उसके दिमाग में चल रहे थे वो अचानक से इन विचारों से बाहर नहीं निकल पाई एकदम से। एंड दैट वॉज वाई, और इसीलिए she had interceded for the vagabond, यानी कि उसने प्रयास किया अपने पिता को कि भाई वह दया दिखाए, दया करे उस वेगाबॉन्ड पे, यानी उस वेगाबॉन्ड के लिए वह प्रयास कर रही थी कि किसी ना किसी को इस पर दया दिखानी चाहिए। I am thinking of this stranger here, said the young girl. उस यंग गर्ल ने कहा कि मैं इस अजनबी, इस स्ट्रेंजर के बारे में यहाँ पर सोच रही हूँ। He walks and walks the whole year long, पूरे साल बस ये चलता रहा है, चलता रहा है, चलता रहा है। There is probably not a single place in the whole country where he is welcome. इस पूरे के पूरे देश में एक भी जगह ऐसी नहीं होगी शायद जहां इसका स्वागत किया गया हो। And can feel at home, और ये ऐसा महसूस कर सके जैसे कि ये अपने घर में रह रहा है। Wherever he turns he is chased away, जिधर भी ये मुड़ता है इसे वहां से भगा दिया जाता है। Always he is afraid of being arrested और क्रॉस एग्जामिन्ड, हमेशा ये डरा रहा है कि कभी भी इसे गिरफ्तार किया जा सकता है या कभी भी इससे पूछताछ की जा सकती है। I should like to have him enjoy a day of peace with us here, और मैं चाहती हूं कि आज का एक दिन, कम से कम साल में एक दिन, ये शांति से हमारे साथ यहाँ पर एंजॉय कर सके, शांति से रह सके, उठ सके, बैठ सके, खा पी सके, सो सके। मैं बस इतना चाहती हूँ और कुछ भी नहीं चाहती। Just one in the whole year, पूरे साल में 365 दिनों में केवल एक दिन। आप लोगों के कमेंट पढ़े थे मैंने पिछले वाले लेक्चर पे, किस किस ने क्या क्या कहा है। पुलिस को कर देंगे, एक मौका दे देंगे, तुरंत निकल ले, सारे के सारे कमेंट पढ़े। मुझे लगा था कोई एक विद्यार्थी ऐसा होगा जो एडला की तरह सोचेगा कि जो ये यंग गर्ल है वो क्या विचार रखती है एक ऐसे व्यक्ति के बारे में जो व्यक्ति अपने जीवन में दुर्भाग्य का सामना कर रहा हो। दुर्भाग्य ही है भाई, एक तरीके से देखा जाए इस आयरन मास्टर का या इस यंग लेडी का तो कुछ बिगाड़ा नहीं, ये लोग ही इसे बुला करके लाए हैं। तो दुर्भाग्य का सामना ही करते हुए वह तो दौड़ रहा है, वो चल रहा है अपने जीवन को जैसे तैसे। कहा था ना पहले लेक्चर में, trying to get together his body and soul, keep together his body and soul, कि वह अपने शरीर और अपनी आत्मा को बस साथ में रखने का प्रयास कर रहा है और कुछ भी नहीं कर रहा। ऐसा व्यक्ति अगर आपके दरवाजे पर आकर खड़ा होता है और आपके दिमाग में अगर ये एक दो विचार ही आते हैं कि पुलिस को बुला के अरेस्ट करा देंगे, या फिर हम उसे भगा देंगे, या हम उसे कहेंगे पाँच मिनट का समय है, बस पाँच मिनट में चला जाए यहाँ से, ये सारे के सारे विचारों से ऊपर उठ करके भी कोई विचार हो सकता है, है ना। <laughs> तो एक बड़ा विचित्र सा विचार मुझे भी आया, <laughs> बहुत अजीब सा, पता नहीं क्यों आया, लेकिन वो सारे कमेंट्स पढ़ते हुए आया। मैं आप लोगों को जानता हूँ, आप लोग मुझे जानते हैं। मान लीजिए कभी दुर्भाग्यवश अगर मेरे जीवन में ऐसा समय आए और मैं घूमता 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 यूपी, एमपी, राजस्थान के किसी इलाके से गुजर रहा हूँ और इसी स्थिति में मैं, मैं आपको कहीं मिलूं, तो मुझे लगता है कि मुझे आप लोगों से दूर रहना चाहिए, क्योंकि आप मेरे ऊपर पुलिस बुलाने वाले हो, आपकी विचारधारा पहले से स्पष्ट है। तो ऐसा नहीं होता ना, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा करना भी नहीं चाहिए, ये मानवीयता नहीं है, है ना। आप प्रैक्टिकल थॉट प्रोसेस के हिसाब से प्रैक्टिकली आप ऐसा कर सकते हैं, आपका अधिकार है, आपके विचार हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ी सी संवेदनशीलता की कमी मुझसे मुझे महसूस हुई। थोड़ा सा मुझे लगा कि जैसा इस रेड इस पेडलर का जीवन चल रहा है, हम थोड़े से संवेदनशील हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं कि घर बार बेच करके सारा पैसा इसको दे दिया, it's not that kind of thing. वैसा विचार नहीं है कि बहुत ज़्यादा अति संवेदनशील होने की ज़रूरत नहीं, पर थोड़ा सा संवेदनशील हम शायद हो सकते थे। लेकिन फिर भी अच्छा लगा आप लोगों ने कमेंट किया। एक मौका दे रहा हूँ <laughs> जिस जिसने कमेंट किया है पिछले वाले वीडियो पे, अगर आप अपनी बात को अभी भी बदलना चाहते हैं तो इस वीडियो में कमेंट करके अभी बता दीजिए कि आपको क्या लगता है कि एडला जो कर रही है वो सही कर रही है या नहीं कर रही है। फटाफट कमेंट करके बताओ, ठीक है। Whenever he turns he is chased away, जहां कहीं भी ये रुकने का प्रयास करेगा या जहां कहीं भी ये मुड़ करके जाएगा, इसे वहां से भगा दिया जाएगा। Always he is afraid of being arrested और क्रॉस एग्जामिन्ड, हमेशा ये डरा रहा है कि इसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा, इससे पूछताछ की जाएगी। I should like to have him enjoy a day of peace, और मैं चाहूंगी कि एक दिन साल में, just one in the whole year, पूरे साल में एक दिन ऐसा हो जब ये एंजॉय कर सके, थोड़ा शांति से रह सके, बिना डर के रह सके। द आयरन मास्टर ममोल्ड, वो अपने मुंह में ही बदबुदाता है। बुदबुदाना का मतलब ऐसे बोल गया। <laughs> क्या बोला किसी को सुना ही नहीं दिया। समथिंग इन हिज बियर्ड, अपनी दाढ़ी में ही कुछ बोल देता है। He could not bring himself to oppose और हर, और वह कोशिश कर रहा है कि कैसे भी वो अपनी बेटी का विरोध करे इस बात का, लेकिन वो विरोध कर नहीं पा रहा है, वो उस जगह तक पहुंच नहीं पा रहा है अपने विचारों में कि भाई मैं विरोध कर दूंगा, नहीं नहीं रुकेगा यहाँ, जा यहाँ से, वो नहीं कर पा रहा है। It was all a mistake of course, ये सारी की सारी चीजें एक गलती है, निसंदेह है ये गलती से हुआ है। शी कंटिन्यूड, वह कहना जारी रखती है, बट एनीवे, लेकिन खैर, I don't think we ought to chase away a human being whom we have asked to come here. वो कहती है हो सकता है जो भी हुआ सो हुआ, ये सब मिस्टेक से हुआ, लेकिन मैं ऐसा नहीं सोचती कि भाई हमें एक ऐसे व्यक्ति को भगा देना चाहिए जिसे हमने खुद ने यहाँ पर आने के लिए कहा था। And to whom we have promised Christmas cheer, और वह व्यक्ति जिसको हमने वादा किया था कि हम उसके साथ क्रिसमस की खुशियाँ मनाएंगे। तो क्रिसमस जो है वो ईसाई धर्म का बहुत बड़ा त्यौहार है। ऐसे त्यौहार पर अगर आप किसी को बुलाते हैं वादा करके कि आओ हम लोग अच्छे से बैठेंगे, खाएंगे पिएंगे, एंजॉय करेंगे, ऐसे व्यक्ति को भगा देना मुझे लगता है कि ठीक नहीं होगा। Do you preach worse than a parson, said the iron master. Iron master ने कहा you do preach, you do preach का मतलब है कि तुम एक पादरी से भी बुरा भाषण देती हो। I only hope you won't have to regret this. मैं बस केवल ये उम्मीद कर सकता हूं कि बाद में तुम्हें इस चीज का पछतावा ना हो। The young girl took the stranger by the hand, और जो यंग गर्ल है वो हाथ पकड़कर उस स्ट्रेंजर को बिठाती है। Led him to the table, और उसे मार्ग दिखाते हुए टेबल तक लाती है। Now sit down and eat, अब बैठ जाओ और खाओ। She said, वो कहती है। For she could see that her father had given in. Given in का मतलब होता है हार मानना। ये वो इसलिए कर पाती है क्योंकि वो उसके फादर के नेचर में देख चुकी थी कि भैया उसके फादर जो है अब उसके सामने हार मान चुके हैं, कहते हैं ना हथियार डाल चुके हैं, भैया तेरे को जो करना है कर, बस मैं भगवान से यही प्रार्थना करूंगा कि जो तो कर रही है तुझे उसका पछतावा नहीं होना चाहिए। The man with the rat trap said not a single word. वह व्यक्ति जो रेड ट्रैप वाला था वो एक भी शब्द नहीं कहता। He only sat down and help himself to the food. वह बैठ जाता है और खुद से बढ़िया लेकर के खाना खाना शुरू कर देता है। Time after time he looked at the young girl, और बार बार बीच बीच में वो उस यंग गर्ल की तरफ देखता है, who had interceded for him, जिसने उसकी वकालत की थी, जिसने उसकी तरफदारी की थी या उसके यहाँ रहने के लिए उसने पूरी अपनी तरफ से प्रयास किया था। तो उस लड़की की तरफ वह बार बार बीच बीच में देखता है। Why had she done it? कितना मासूम सवाल है, कितना प्यारा सवाल है, क्योंकि एक ऐसा व्यक्ति जिसे हमेशा ही धुतकारा गया है, उसे एक एकदम से विश्वास नहीं होता, एकदम से खुद पर विश्वास नहीं होता, ट्रस्ट पर विश-, भाग्य पर विश्वास नहीं होता, वो समझ ही नहीं पाता। मतलब जैसे मैं भी नहीं समझ पा रहा हूं ना कि क्या बोलना है, वो समझ ही नहीं पाता कि मैं ये क्यों हुआ, ये कैसे हुआ, ये क्या हुआ, ये ऐसा क्यों कर रही है।
हम इस चैप्टर से बाहर हैं, हम लोग रीडर हैं, हम लोगों को पहले ही पता चल गया कि वो ऐसा क्यों कर रही है, क्योंकि अभी अभी पिछले दो तीन स्लाइड में उसका आंसर मिल गया, उसने अपने आंसर सारे बता दिए कि वो ऐसा क्यों कर रही है। लेकिन ये जो पेडलर है इसको अभी भी विश्वास नहीं हो रहा कि यार ये मेरे लिए ऐसा क्यों कर रही है, ये मेरे लिए अपने पिता से लड़ गई, मेरी वकालत कर रही है, मेरी तरफदारी कर रही है कि नहीं इसको रुकना चाहिए, जबकि मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, मेरा क्या महत्व है इसके जीवन में, हाँ, कोई सिग्निफिकेंस है ही नहीं इस चीज़ का, राइट। तो वहां पर वो कहता है कि वाई हैड, मतलब सोचता है, विचार करता है, why had she done it, उसने ऐसा क्यों किया। What could the crazy idea be, ऐसा कौन सा मूर्खतापूर्ण, क्रेजी का मतलब होता है कौन सा पागलपन वाला या मूर्खतापूर्ण विचार ये हो सकता है कि एक अनजान आदमी को इस तरह से अपने घर में रखना और रखने के लिए पिता से लड़ जाना। आफ्टर that, उसके बाद Christmas Eve at Ramusio passed just as it always had. उसके बाद क्रिसमस ईव जो है रामसजो के अंदर बिल्कुल वैसे ही बीत गई जैसे हमेशा बीतती है। The stranger did not cause any trouble, उस स्ट्रेंजर ने कोई मुसीबत, कोई समस्या पैदा नहीं की, उत्पन्न नहीं की। Because he did nothing but sleep, क्योंकि पूरे टाइम वो सो ही रहा था। द होल फोरनून, दोपहर से पहले के time, he lay on the sofa in one of the guest room, जितने गेस्ट रूम थे उसमें से एक गेस्ट रूम में जाके सोफे पे पड़ा रहा, यानी कि सुबह उठा था, नहाया धोया था, फिर नाश्ता कर लिया, नाश्ता करके जाके वापस सो गया। And slept at one stretch, और एक बार लेटते ही सो गया। At noon they woke him up, दोपहर के समय में उसे उठाया, so that he could have his share of the good Christmas fare, तो क्रिसमस का जो अच्छा सा भोजन बना था उसमें वो अपना हिस्सा ले सके। But after that he slept again, लेकिन वह दोपहर में आया, उसने अपना खाना खाया, खाना खा के वापस जाके सो गया। It seemed as though for many years he had not been able to sleep as quietly and safely as here at Ramusio. ऐसा लगता था कि कई साल बीत गए, इतने सालों में कभी ये इतना शांति से और इतना सुरक्षित महसूस करके नहीं सोया है जितना यहाँ पर रामसजो यानी कि जो घर है उसका, उस घर में सोया है। इन द इवनिंग, शाम के टाइम पे, when the Christmas tree was lightened, जब अब बहुत सारे बच्चे ऐसा लगता है कि सर लाइटेंड तो आग लगाने को भी कहते हैं ना, तो क्या इन्होंने क्या क्रिसमस ट्री को आग लगा दी? नहीं, उस पर बल्ब वगैरह लटकाए जाते हैं, रोशनी लगाई जाती है, उसको जलाया गया, पेड़ को नहीं जलाया गया, बल्ब को जलाया गया। They woke him up again, उसे फिर से उठाया गया। And he stood for a while, और थोड़े समय के लिए वहां खड़ा रहा। In the drawing room, drawing room में, ब्लिंकिंग, आंखों को ऐसे टमटमाते हुए देखते हुए, आंखें बार बार ऐसे कर रहा था। As though the candle light hurt him, जैसे कि मोमबत्ती की जो रोशनी है उससे उसे तकलीफ हो रही है। But after that he disappeared again, उसके बाद वह फिर गायब हो गया। Two hours later he was aroused once more, दो घंटे के बाद उसे फिर से जगाया गया।
He then had to go down in the dining room, उसके बाद वह नीचे डाइनिंग रूम में गया जहां भोजन किया जाता है, and eat the Christmas fish and porridge, और उसने क्रिसमस फिश खाई और उसके साथ जो दलिया दिया जाता है क्रिसमस ईव पर वो खाया। As soon as they got up from the table he went around to each one present and and said thank you and good night. और जैसे ही वो वहां से खाना खा के उठा, वो टेबल के चारों ओर घूमते हुए हर एक व्यक्ति के पास गया जो भी वहां पर प्रेजेंट का मतलब क्या होता है, जो भी वहां पर मौजूद लोग थे उन सबके पास गया, एंड सेड और कहा धन्यवाद, शुभ रात्रि। But when he come to the young girl she gave him to understand that it was her father's intention that the suit which he wore was to be a Christmas present. लेकिन जैसे ही वो उस यंग गर्ल के पास गया, she gave him understand, उसने उसे समझाने का प्रयास किया कि जो सूट ये उसके पिताजी चाहते हैं, यानी कि ये बात कौन चाहता है, जो बात वो कहने वाली है वो कौन चाहता है, वो बात वो उसके पिताजी चाहते हैं कि जो सूट उसने पहन रखा है वो उसके पिता की ओर से क्रिसमस का तोहफा है उसी के लिए, यानी कि जो सूट तुमने पहन रखा है ये लौटाने की जरूरत नहीं है, तुम इसे रख सकते हो, ये क्रिसमस प्रेजेंट है। He did not have to return it, उसे उसे लौटाने की आवश्यकता नहीं थी। And if he wanted to spend next Christmas Eve in a place where he could rest in peace and be sure that no evil would befall him, he would be welcomed back again. और अगर वह अगली क्रिसमस की, यानी आने वाला नेक्स्ट जो क्रिसमस की ईव है, वो भी ऐसी जगह पर बिताना चाहता है जहां वो शांति से आराम कर सके और कोई भी बुरी चीज उसके साथ घटित ना हो, तो उसका हमेशा यहाँ पर स्वागत रहेगा। He would be welcomed back, यानी कि उसका पुनः यहाँ पर स्वागत किया जाएगा, यानी कि अगले साल भी अगर तुम चाहो तो आ सकते हो, हमारे साथ तुम यहाँ पर क्रिसमस सेलिब्रेट कर सकते हो। The man with the rat traps did not answer anything to this. और वह व्यक्ति जो रेड ट्रैप वाला व्यक्ति था उसने इसमें से किसी बात का कोई जवाब नहीं दिया। He only stared at the young girl in the boundless amazement. अनंत आश्चर्य के साथ वह बस उस लड़की की ओर देखता रहा, वो किसी प्रश्न का कोई उत्तर नहीं दे पाया, वो बस सोचता रहा, विचार करता रहा, वापस वही सारी चीजें दिमाग में, क्यों क्यों कर रही हो तुम मेरे लिए ये सब, क्यों कह रही हो तुम मुझे ये सब। तो वह अनंत आश्चर्य में, असीम आश्चर्य में उस लड़की की ओर देखता रहा। The next morning the iron master and his daughter got up in good season. सुबह बढ़िया मूड के साथ आयरन मास्टर उसकी बेटी उठे to go to the early Christmas service, Christmas के तुरंत बाद की जाने वाली सेवा के लिए। Their guest was still asleep, उनका मेहमान अभी भी सोया हुआ था। They did not disturb him, और वे जानते थे कि भाई बहुत मुश्किल से बहुत मुसीबत भरा जीवन ये जी रहा है, इसलिए उन्होंने उसे बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं किया। When at about ten o'clock, फिर लगभग दस बजे, they drove back from the church, वो कार चलाकर वापस चर्च से आए। The young girl sat and hung her head even more dejectedly than usual. तो चर्च से जब वापस आ रहे थे तो वो लड़की जो है वह बैठी हुई थी कार में और उसने अपना सर जो है नीचे की ओर लटका रखा था, बहुत ज़्यादा निराशा की भाव में, जैसा कि आम तौर पर उसका सर रहता है वैसे नहीं था, वो बहुत शर्मिंदगी के साथ सर झुकाकर वहां बैठी हुई थी। ऐसा क्या हुआ चर्च में? सब कुछ ठीक था, सुबह चर्च गए तो, लेकिन वापस लौटते समय ऐसा क्या हुआ? एट चर्च, चर्च में she had learn that one of his old crofters, उसे पता चला, लर्न का मतलब यहाँ जानना है सीखना नहीं है, जानकारी प्राप्त होना है, कि पुराने जो जमींदारों में से एक था जो आयरन वर्क्स में काम करता था, उसे एक आदमी ने लूट लिया है, who went around selling rat trap, जो चारों तरफ चूहेदानी बेचता हुआ घूमता रहता है। Yes, that was a fine fellow you you let into the house. वही, अब पिता की देखो, पिता की तो टोन निकलेगी पिता की तरह, वह अच्छा आदमी है, वह वही अच्छा आदमी है जिसे तुमने घर में आने दिया। Said the father, I only wonder, मैं बस ये सोच रहा हूं, how many silver spoons are left in the cupboard by this time, कि अपनी जो कबर्ड है, अपनी जो अलमारी है जिसमें चांदी के चम्मच रखे हुए हैं, उसमें से कितने बचे होंगे, कितने वो लेके भाग गया होगा। तो वो इस तरीके से बात कर रहा है, मतलब टीज करने वाले, परेशान करने वाले या दुखी करने वाले अंदाज में अपनी बेटी से बात कर रहा है। The wagon had already stopped at the front steps when the iron master asked the valet, valet whether the stranger was still there. गाड़ी जो है मुश्किल से बस रुकी ही होगी बाहर की सीढ़ियों के वहां, जब आयरन मास्टर ने अपने वैले यानी अपने नौकर से पूछा कि वो स्ट्रेंजर है कि चला गया। He added that he had heard at church that the man was a thief, और उसने साथ में ये भी जोड़ा कि उसने चर्च में ये सुना है कि वह आदमी एक चोर है। The valet answered that the fellow had gone, वैले ने जवाब दिया कि वह व्यक्ति जा चुका है, and that he had not taken anything with him at all, और अपने साथ कुछ भी नहीं लेकर गया। ऑन द कॉन्ट्रेरी, इसके विपरीत, he had left behind a little package which is which Miss Wilmanson was to be kind enough to accept as a Christmas present. इसके विपरीत वह पीछे एक छोटा सा पार्सल, एक छोटा सा पैकेज छोड़कर गया है मिस विलमेंसन के लिए, एडला के लिए, जो कि वह मानता है कि मिस एडला बहुत ही दयालु होंगी, बहुत ही काइंड होंगी अगर वह उसे क्रिसमस के तोहफे के तौर पर स्वीकार कर लेती है। The young girl open the package, और उस छोटी लड़की ने उस पैकेज को खोला, which was so badly done up, जो बहुत ही बुरी तरीके से पैक किया गया था, बांधा गया था।
That was the contents came into view at once, कि एक बार में ही अंदर की वस्तुएं सारी दिखने लग गई। She gave a little cry of joy, वो अचानक से एक खुशी की चीख से चीख उठी। She found a small rat trap, उसे एक छोटा सा रैट ट्रैप उसमें मिला। And in it lay three wrinkled ten kroner notes, और उसमें रिंकल्ड का मतलब होता है ऐसे गोल करके मोड़ कर रखे हुए तीन दस क्रोनर के नोट मिले। But that was not all, बस लेकिन इतना ही नहीं था। In the rat trap lay also a letter written in large and jagged characters, उसमें एक लेटर भी था जिसमें बड़े बड़े अक्षरों में और नुकीले कैरेक्टर्स अक्षर के रूप में लिखा गया था, ऑनर्ड। अब ये लेटर है एक जो हमारे घुमक्कड़ भाई साहब जो हैं, पेडलर भाई साहब जो हैं, उन्होंने एडला के लिए लिखा है। देखते हैं अब यहाँ पर उसके मन के भाव क्या परिवर्तित हुए, क्या दुनिया अभी भी बड़ी रेड ट्रैप है या अब क्या कहना चाहता है, चलो उसी के मुंह से सुनते हैं। ऑनर्ड एंड नोबल मिस, आदरणीय और बहुत ही महान मिस, ये एडला के लिए कह रहा है। Since you have been so nice to me all day long, जबकि आप पूरे दिन पूरे समय मेरे साथ, मेरे से बहुत अच्छी रही हैं, मेरे से बहुत अच्छा व्यवहार किया है। As if I was a captain, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि मैं कोई कैप्टन हूँ, आर्मी में कप्तान हूँ। I want to be nice to you, मैं भी आपके साथ अच्छा व्यवहार करना चाहता हूँ। इन रिटर्न, इसके बदले में। As if I was a real captain, जैसे कि मैं कोई वास्तविक कैप्टन था। For I do not want you to be embarrassed as this Christmas season by a thief, और मैं नहीं चाहता कि आप असहज हों, शर्मिंदा हों इस क्रिसमस के समय में एक चोर के का, चोर के द्वारा। But you can give back the money to the old man on the road side, लेकिन आप ये पैसा रोड के साइड में रहने वाले उस व्यक्ति को वापस दे सकती हैं। Who has the money pouch hanging on the window frame, जिसके पास एक पर्स है, मनी पाउच यानी कि पैसा रखने का एक पाउच है जो वो खिड़की पर टांग कर रखता है, एज अ बेट, एक चारे के तौर पर, फॉर पुअर वेंडरर्स, गरीब घुमक्कड़ों के लिए। The rat trap is a Christmas present from a rat. बहुत शानदार। ये रेट ट्रैप एक क्रिसमस का तोहफा है एक रैट की तरफ से, एक चूहे की तरफ से। Who would have been caught in this world's trap, जो इस दुनिया के, इस संसार के रेट ट्रैप में फंस गया था। If he had not been raised to captain, अगर उसे उस चूहेदानी से, उस रेट ट्रैप से निकाल के एक कैप्टन नहीं बनाया होता। किसने बनाया था उसे कैप्टन? एडला ने बनाया था। Because in that way he got power to clean himself, क्योंकि जब उसे निकाल करके उस चूहेदानी से कैप्टन बनाया गया, इसी तरीके से उसको एक तरीका मिला, एक रास्ता मिला जिससे वो अपने आप को स्वच्छ या साफ कर पाया।
रिटर्न विथ फ्रेंडशिप, मित्रतापूर्ण तरीके से लिखा गया ये पत्र है। विथ हाई रिगार्ड, उच्चतम आदर के साथ, कैप्टन वॉन स्टेहल, और वह अपना नाम कैप्टन वॉन स्टेहल बताता है। हालांकि वह कैप्टन वॉन स्टेहल नहीं था, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, अच्छा सर क्या ये सच में कैप्टन वॉन स्टेहल था? नहीं था, लेकिन क्योंकि एडला ने ऐसा व्यवहार उसके साथ किया था जैसे वो वास्तविकता में कैप्टन वॉन स्टेहल हो, तो उसने अपने आप को बदलने का निश्चय कर लिया है कि अब मैं वही सम्मानित कैप्टन वॉन स्टेहल जैसा ही व्यक्ति बनकर के दिखाऊंगा। तो जैसे ही उसने अपने पुराने वस्त्र छोड़े, पुरानी विचारधारा छोड़ी, पुराना जीवन जीने का तरीका छोड़ा, अब वो सारी चीज़ें छोड़ देना चाहता है जो भी उसकी नेचर में जो भी बुराइयां हैं। ठीक है गाइस, तो आप लोगों को इसका एंड कैसा लगा स्टोरी का, लास्ट में आपने कैसा महसूस किया, प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिएगा, मुझे अच्छा लगेगा। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself. Bye bye. I will see you soon.